नमस्कार, Nirala Construction के एक और नए वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आप लोग को एक बनते हुए घर के लिए जो प्लास्टर से पहले तक का काम किया गया है इसके बारे में बताना चाहता हूँ। इसका पूरा काम के बारे में आप लोग को दिखाना चाहता हूँ कि आखिर इस घर को किस तरीके से बनाया गया और साथ में इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा आया है इसके बारे में भी पूरा जानकारी देना चाहता हूँ। तो आइए ज़्यादा लेट ना करते हुए इस बनते हुए घर के जो काम को किया गया है उसके बारे में जानते हैं, उसके साथ जानते हैं कि इस घर को बनाने में कितना का खर्चा आया। हालांकि सामने की तरफ एक सुंदर सा पोर्टिको का निर्माण भी किया जा रहा है, जहां आप चाहो तो दो कार पार्क भी कर सकते हो। इस घर के अंदर वाला हिस्सा को भी देखेंगे, लेकिन पहले जो चीज़ आप बाहर से देख सकते हो इसके बारे में जानते हैं और जान लेते हैं कि कितना का खर्चा आया। ये साइड की तरफ वार्डरोब लगाया गया है और इसके साथ साथ पीछे वाला हिस्सा में देखिएगा तो यहाँ पे इस घर के लिए विंडो का काम भी किया जा रहा है, जो कि स्लोप डिजाइन के साथ में बनाया जा रहा है। यहाँ कॉर्नर पे इस घर के लिए सीढ़ी का काम किया गया है और इसके साथ साथ आप देख लीजिए कि जब स्टार्टिंग में सीढ़ी आप रखते हो तो जो लोग ऊपर वाला तल्ला पे रहते हैं, चाहे वो आपका दूसरा भाई हो या फिर रेंटर वगैरह हो, तो जाने में किसी भी तरह का दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ता है, क्योंकि बाहर से ही यहाँ पे घर के लिए सीढ़ी का काम है वो किया गया। हालांकि साइड की तरफ से भी एक यहाँ पे सीढ़ी का जो गेट है वो दिया गया है घर के हॉल से, उस साइड से भी दिखाऊंगा आपको। तो यहाँ पे इस घर के लिए सीढ़ी का काम किया गया है, उसके साथ ये पोर्टिको है और पोर्टिको में बहुत सारा काम अभी बाकी है। इसे सुंदर बनाने के लिए क्लेरप वगैरह का भी प्रयोग किया जाएगा, जिससे आने वाले दिन में मैं आप लोग को दिखाऊंगा, बताऊंगा किस तरीके से इस घर का पोर्टिको का काम को किया गया। यहाँ से इस घर के लिए मेन एंट्रेंस रखा गया है। कॉलम के बारे में जान लेते हैं तो इस घर के लिए जो भी कॉलम आप देख पा रहे हो वो सारा कॉलम 9 इंची बाई 12 इंची का है। ये यहाँ पे आप देख सकते हो, जिसमें छः सरे का इस्तेमाल किया जा रहा है 12 एम एम का। यहाँ पे बहुत ही आसानी के साथ आप देख सकते हो। ये देखिए, ये कॉलम है 9 इंच बाई 12 इंच कॉलम। इस तरीके से अगर आप अपने घर के लिए कॉलम का निर्माण कराते हो तो इजीली आप अपने घर को 2 से 3 तला तक ले जा सकते हो। ये भी जो सीढ़ी में कॉलम देख पा रहे हो इसी साइज़ का है। पोर्टिको के साथ साथ जो भी घर का कॉलम है 9 इंच में 12 इंच के साइज़ में ही रखा गया है, जिसमें छः छः सरिया का इस्तेमाल किया जा रहा है 12 एम एम का। इस घर का अगर फर्श का हाइट का बात कर लिया जाए, यहाँ पे आप देख पा रहे हो तो लगभग साढ़े तीन फीट से पौने चार फीट के आसपास तक का हाइट यहाँ पे ईजिली देख पा रहे हो प्राप्त कर लिया गया है। ग्राउंड के लेवल से घर का फर्श के लेवल का बात यहाँ पे हो रहा है। साइड में भी आप इस तरीके से देख पा रहे हो, ये प्लिंथ बीम है जिसे 9 इंची बाई 9 इंची के साइज़ में बनाया गया है। और ये देखिए, ये प्लिंथ बीम है, बहुत सारे लोग इसे कुर्सी लेवल का बीम भी बोलते हैं, टाई बीम भी बोलते हैं। यहाँ पे चार सरिया का इस्तेमाल करते हुए इस घर का जो बीम है इसका काम किया जा रहा है। 12 एम एम का चार चार सरिया के साथ में यहाँ पे बीम का काम किया गया है। दोस्तों, इस घर का जो पीछे का काम किया गया है इसके बारे में भी थोड़ा सा हम लोग को जान लेना चाहिए, समझ लेना चाहिए, क्योंकि यहाँ पे जो विंडो वगैरह लगाया गया है इस पर ध्यान देंगे। इस तरीका से विंडो बनाने में थोड़ा ज़्यादा पैसा खर्चा आता है, जैसे कि ऊपर में स्लोप डिजाइन, नीचे में आर्क शेप के साथ में इस घर के लिए पीछे और साइड की तरफ जो विंडो है उसका काम किया जा रहा है। कंस्ट्रक्शन कॉस्ट का वीडियो है, इसलिए मैं आप लोग को ज़्यादा से ज़्यादा जानकारी देने का कोशिश करता हूँ, साथ में बताता हूँ कि घर को बनाने में कितना का खर्चा आया।
दोस्तों, बिना लेट किए हुए जल्दी से चलते हैं इस घर के अंदर और देख लेते हैं कि अंदर में किस तरीके से काम किया जा रहा है। साथ में जानेंगे कि कितना का खर्चा है इस घर का फर्श वगैरह बनाने का काम अभी पूरा बाकी है। देख सकते हो नीचे में मिट्टी का भराई करते हुए यहाँ पे काम को रोका गया है। इस घर के लिए मेन एंट्रेंस लगभग साढ़े चार फीट बाई सात फीट के आसपास तक रखा गया है, ये आप देख पा रहे हो। और कभी भी घर का आपको मेन एंट्रेंस देना है तो चार फीट से कम चारा आपको नहीं रखना है, इस बात का आप ध्यान ज़रूर रख लेंगे अपने बनने वाले घर बनाते समय। घुसने के साथ ही आपको मिल जाता है यहाँ पे हॉल। इसके लेफ्ट साइड में आपको इस घर के लिए मिलता है सीढ़ी रूम, ये देख पा रहे हो। इधर से भी सीढ़ी के लिए रास्ता है, बाहर से भी आपने देखा था। इस घर के लिए इधर पहला रूम है, इसके साथ साथ थोड़ा और आगे चलते तो डाइनिंग एरिया वगैरह भी आपको देखने को मिलेगा। और जो भी काम किया गया इसको आप देख लीजिए और अपने बनने वाले घर के लिए आप आइडिया लीजिए कि किस तरीक़ा से इस घर का काम को किया जा रहा है। तो यहाँ पे कॉलम के बारे में भी देख सकते हो, अंदर में भी सारा कॉलम नौ इंच बारह इंच का है। यहाँ पे इसके लिए डाइनिंग एरिया का काम है वो किया गया है। उधर वार्डरोब था, देखा था आपने। इसके साथ साथ ये पीछे की तरफ आप देख पा रहे हो कि टोटल यहाँ पे आपको पहला रूम मिलता है, ये आपको kitchen मिलता है। इसके साथ साथ उस कॉर्नर पर दूसरा रूम देखने को मिलता है। इसके साथ साथ यहाँ पे आपको कॉमन टॉयलेट और बाथ देखने को मिलता है। इसके साथ यहाँ पे फिर इस घर के लिए तीसरा तीसरा रूम देखने को मिल जाता है। तो इस तरीक़ा से यहाँ पे काम किया जा रहा है, आसानी के साथ आप देख पा रहे हो। चलिए मैं आपको एक रूम में भी चल के दिखा देता हूँ कि किस तरीके से काम यहाँ पे किया जा रहा है। और इस रूम के अंदर में अटैच्ड टॉयलेट बाथ का काम भी किया गया है। बहुत ही आसानी के साथ आप यहाँ पे देख पा रहे हो, सिंगल विंडो के साथ में यहाँ पे काम किया गया है। इस घर के जो बाहरी दीवार है वो सारा दस इंची के साथ रखा गया है और ज़्यादातर जो पार्टीशन वाल है वो पाँच इंची के साथ में रखा गया है। बहुत ही आसानी के साथ यहाँ पे आप देख पा रहे हो, बाहरी दीवार सारा दस इंची का है। यहाँ पर घर में आप एंटर करते हो, इसके साथ साथ ये देख सकते हो इस तरीके से हॉल है, उसके साथ उधर सीढ़ी है। इस तरीके से आपको पहला रूम मिल गया था देखने को। आप पीछे मुड़ जाता हूँ ताकि आप ठीक तरह समझ पाए। यहाँ पे आपको बड़ा साइज़ का डाइनिंग एरिया मिल गया। उधर भी आपको ये, ये kitchen है, उसके साथ दोनों कॉर्नर पे एक एक रूम है। तो दोस्तों अब जान लेते हैं कि आखिर इस घर को बनाने में अब तक टोटल कितना रुपये का खर्चा है वो आ चुका है। काम तो आपने देख लिया है। दोस्तों इस घर को बनाने में लेबर कॉस्ट के साथ साथ मटेरियल कॉस्ट को इंक्लूड करते हुए जो अब तक का टोटल खर्चा है वो साढ़े बारह लाख के आसपास में बताया जा रहा है। जैसे काम आगे बढ़ेगा स्टेप वाइज वीडियो आप लोग को लाऊंगा, जैसे कि प्लास्टर किया जाएगा, पेंटिंग किया जाएगा, उसके बाद में यहाँ पे फर्नीचर वगैरह का काम किया जाएगा। तो फिर आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से खर्च बढ़ते चला गया स्टेप वाइज और किस तरीके से घर का काम भी कंप्लीट होता चला गया। तो आने वाले दिन में आप बहुत सारे बनता हुआ घर का डिज़ाइन और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लीजिए।